Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है Mechanics of Solid, इसके ऊपर आज हमारा लेक्चर नंबर थर्टी है बेटा। इससे पहले के सारे लेक्चर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, जाके देख सकते हो। और एमएससी के बहुत सारे मैथ कंप्लीट करा चुका हूँ, वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हाँ, नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है, वहाँ पर जाके आप नोट्स के लिए भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अभी आज का टॉपिक क्या है बेटा, reciprocal theorem of Betti and Rayleigh. बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एट मार्क्स या फिर सिक्सटीन मार्क्स में भी पूछे जाने वाली थ्योरम है। अगर एट मार्क्स में पूछता तो सिंपल यही पूछेगा, अगर सिक्सटीन मार्क्स में पूछता तो इसके स्पेशल केसेज रहेंगे, वो भी हमें एग्जाम में लिख के दिखाना पड़ेगा। बट अभी तक सभी एग्जामों में जितने भी यूनिवर्सिटी के एग्जाम हुए हैं उनमें एट मार्क्स का ही पूछा, कभी स्पेशल केसेज को पूछा नहीं है। ठीक है, तो क्या है reciprocal theorem of Betti and Rayleigh? If an elastic body is subjected to two system of body, क्या है, एक हमने इलास्टिक बॉडी लेनी है जिसके क्या है दो सिस्टम रहेंगे और उसका सरफेस फोर्सेज क्या रहेंगे, तो उसके सरफेस फोर्सेज रहेंगे T I F I and T I dash F I dash. उसने दो दो बॉडी फोर्स ले लिए, T I T I F I and T I dash F I dash, जो प्रोड्यूस करेंगे कहाँ पे, दो इक्विलिब्रियम स्टेट में। कहाँ प्रोड्यूस करेंगे बेटा, याद रखना इक्विलिब्रियम स्टेट। यहाँ पे एक इक्वेशन ऑफ इक्विलिब्रियम भी यूज होगी जो मैं आपको कंटिन्यूस पढ़ाते हुए आ रहा हूँ। ठीक है, कहाँ प्रोड्यूस कर रहा है, इक्विलिब्रियम स्टेट में कर रहा है। उसके बाद then work done रहेगा बेटा, जो फर्स्ट सिस्टम है हमारा, दो सिस्टम कितने हैं, एक ये है एक ये है। ठीक है बेटा, यही फोर्स है। तो ये फर्स्ट है, याद रखना जो मैं बोल रहा हूँ अभी ध्यानपूर्वक सुनना, जो फर्स्ट है, जो फर्स्ट सिस्टम है वो जब एक्ट करेगा थ्रू the displacement तो वो सेकंड वाला रहेगा U I dash, displacement U I dash of this second system T I dash F I dash is equal to the work done that would be done by the second systems Ti Fi dash acting through the displacement Ui of the first system। देखो जब सेकंड का देखो क्या बोला, बिल्कुल सिंपल सी लैंग्वेज में समझो स्टेटमेंट को आप। यहाँ पे जो Ti और Fi है बेटा, वो सेकंड जो ui dash का डिस्प्लेसमेंट है सेकंड वाले का, उसके थ्रू एक्ट करेगा वर्क डन में। जब इसका नंबर आएगा तो ये फर्स्ट वाले के थ्रू डिस्प्लेसमेंट जो ui है उसके थ्रू एक्ट करेगा। ठीक है, उसके बाद that is, उसके बाद हमें प्रूव करना है ये। ठीक है बेटा, T I U I dash d eta plus summation sorry integration over gamma F I U I dash d gamma is equal to integration over summation T I dash U I dash d eta plus integration over gamma F I dash U I dash d gamma. ये हमें प्रूव करके दिखाना है, बस यही स्टेटमेंट थी इसकी। प्रूफ बहुत ईजी है, स्टेटमेंट थोड़ा याद करने में दिक्कत होगी। उसके बाद क्या बोल रहा है कि जो वर्क डन है डब्लू है, Will be work done by the first system of forces T I F I in the acting through the displacement U I dash. मैंने पहले बता दिया जो you I dash है वो सेकंड सिस्टम का है, उसके थ्रू जो फर्स्ट सिस्टम है वो इसके थ्रू एक्टिंग करेगा डिस्प्लेसमेंट you I dash पे। तो हमारा डब्ल्यू वन किसके इक्वल होगा, integral over summation T I U I dash F I U I dash. एक बार सरफेस देखो, ये मैंने पिछले लेक्चर में आपको पढ़ाया था कि हमारी जो सरफेस है वो क्या है, समेशन है, और वॉल्यूम क्या है बेटा हमारा गामा है। याद आया किसी को? अगर मैंने इलास्टिक बॉडी लिया था पिछले तीन चार लेक्चर से यही पढ़ाते हुए आ रहा हूँ। सरफेस क्या है हमारा, समेशन है, और गामा क्या है हमारा, वॉल्यूम है बेटा। तो यहाँ सरफेस, ये समेशन क्या है, सरफेस है, ठीक है। तो सरफेस हमारा सरफेस फोर्सेज के अकॉर्डिंग लगेगा। जो डी नीटा लिया है ये क्या सरफेस का है हमारा, और यहाँ डी गा, डी गामा लिया है हमने, डी गामा लिया है वो क्या बेटा वॉल्यूम के लिया है, इसलिए हमने ये वॉल्यूम के इंटीग्रल लिया है। एक वॉल्यूम फोर्स है, एक सरफेस फोर्स है, एक हमारा बॉडी फोर्स है बेटा, ठीक है बेटा। वो सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगे क्योंकि सारे लेक्चरों में सेम वर्डिंग यूज हो रहा है, ठीक है। अब सभी को पता है, कंटिन्यूस हमारा थर्टी वाला लेक्चर है कि टी आई किसके इक्वल होता है हमारा, सभी को पता है टी आई हमारा होता है टी आई जे न्यू, ये किसका साइन है बेटा, न्यू, न्यू जे के इक्वल होता है हमारा, क्या इक्वल, टी आई इक्वल होता है। तो इस टी आई की वैल्यू यहाँ पुट कर दिया हमने, ये value U I dash D eta as it is, ये यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या है, सरफेस है बेटा, सरफेस को किस में कन्वर्ट करना है, वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है। तो हमने क्या अप्लाई कर दिया, गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम अप्लाई कर दिया। जब हमने गॉस डाइवर्जन थ्योरम अप्लाई किया तो ये वाला जो समेशन है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा हमारा, गामा में। और जो T I J mu J, इस चीज को हम क्या लिख सकते हैं, इस चीज को लिखेंगे T I J U I का dash bracket close comma J D gamma, ये एज इट इज रहेगा क्योंकि इसी पे किया है, इसी को हमने चेंज किया है, ठीक है बेटा। अब ये क्या बोल रहा है इधर, इस जे का मतलब क्या है, जो कंटिन्यूस पढ़ रहे हैं उसको तो याद आ गया होगा कि जे क्या है। हमें बेटा इसका डिफरेंशिएशन करना है जे के, जे में। तो हम क्या करेंगे, क्या है T I J U I dash bracket J, बेटा यू इसको यू मानो, इसको वी मानो, तो टी आई जे यू का डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ जे के रेस्पेक्ट में, जे कोमा लगा दिया, U I dash as it is plus का साइन। अब टी आई जे का एज इट इज रखो, you as it is, V का डिफरेंशिएशन, तो U I dash I comma J, ये वैल्यू आ गई, यही मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ये एज इट इज, ये टर्म एज इट इज। बताओ यहाँ तक किसी को कुछ दुख तकलीफ हो तो मेरे को बता सकता है, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, फिर मैंने अलग अलग इंटीग्रेशन लगा के लिख दिया है तीनों टर्मों को, ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म, तीनों को अलग अलग करके लिख दिया यहाँ पे। अब हमारा सभी को पता है इक्वेशन ऑफ इक्विलिब्रियम क्या होता है, क्या होता है सभी को पता है, T I J comma J plus F I is equal to zero. तो T I J J is equal to क्या हो जाएगा, माइनस एफ आई, ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो इसकी जगह, तो क्या आ जाएगा minus F I U I J D gamma, ये टर्म एज इट इज, और ये यहाँ पे लिख दिया। तो ये दोनों टर्म देख रहे होंगे, पहली और लास्ट टर्म हमारी सेम आ रही है, तो हमने कैंसिल आउट कर दिया। तो हमारी क्या बच गई, ओनली ये टर्म बच गई बेटा, इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब T I J बाई स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशंस सभी को पता है, दस बार क्या पचास बार यूज हो चुका है, क्या इसके इसके इक्वल होता है lambda theta del I J plus two mu E I J के इक्वल होता है। तो इसकी वैल्यू ये पुट कर दिया यहाँ पे, ठीक है बेटा। और ई आई जे हमारा किसके इक्वल होता है, सभी को पता है, half of U I J plus U J I के इक्वल होता है। ये वैल्यू हमें ई आई जे की जगह पुट करेंगे आगे अभी, ठीक है बेटा। ये हम आगे पुट कर देते हैं, ये हमने पुट कर दिया, ई आई जे की वैल्यू और पुट कर देते हैं यहाँ पे, जो कि हमने यहाँ पे कर दिया है। टू से टू कैंसिल हो रहा है क्योंकि यहाँ पे क्या था, टू म्यू था, ठीक है। उसके बाद अब क्या है, इसकी ये तो एज इट इज लिख दिया यहाँ पे, ये इसकी मल्टीप्लाई एक सभी के साथ करना पड़ेगा, एक बार इसके साथ एक बार इसके साथ, तो इसके साथ भी कर दिया, इन टर्मों टर्मों को अलग अलग लिख दिया, इन दोनों के साथ भी कर दिया हमने। अब क्या बोला, जो डेल आई जे है बेटा, ये सबको पता है सब्स्टिट्यूशन टेंसर होती है हमारी, इसकी दो वैल्यू होती है, जब आई और जे इक्वल होता है तो इसकी वैल्यू वन हो जाती है, जब आई और जे नॉट इक्वल टू होता है तो इसकी वैल्यू जीरो हो जाती है। तो हमें वन करना है तो जे को हम क्या पुट कर दे, I put कर दे फर्स्ट टर्म में, तो करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, डेल आई आई हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, क्योंकि आई और जे इक्वल हो गए। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू आई डैश, जे की जगह क्या हो जाएगा आई, ठीक है, पुट कर दिया, ये चल रहा है सेम हमारा। अब पता है लास्ट टर्म में हमारा आई और जे को क्या कर देंगे इंटरचेंज, क्योंकि आई और जे क्या है हमारा डम्मी है, तो यहाँ पे हमने चेंज कर दिया आई की जगह जे और जे की जगह आई, ठीक है। और हमें पता है बाय सिमेट्रिक कि यू जे आई डैश किसके इक्वल होता है, यू आई के इक्वल होता है, तो यहाँ पे ये हम इसकी जगह पुट कर देते हैं, ठीक है बेटा, ये हमने यहाँ पे पुट कर दिया है यहाँ पे, ठीक है। ये डैश लगेगा, यहाँ डैश नहीं लगा रखा, एक बार मार्कर चेंज करके डैश लगा देते हैं, ठीक है। ये वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, ये पुट किया तो ये देखो ये हमारा ये आ गया है। अब ये क्या बोल रहा है कि which is symmetric with respect to prime and unprime variable. बेटा प्राइम और अनप्राइम या हम बोल सकते हैं को प्राइम क्या होता है, मतलब ये जो फर्स्ट टर्म है और ये जो सेकंड टर्म है ये क्या होती है सेम, इसको मैं आगे लिख दूं और इसको पीछे लिख दूं तो कोई डिफरेंस नहीं, कोई डिफरेंट नहीं पड़ेगा। जब ये हमारा क्या है, इनसे क्या बोल सकते हैं, और हमारा सिमेट्रिक भी बता रहा है ये क्या है भाई सिमेट्रिक। सिमेट्रिक में क्या होता था आपको पढ़ा था, टी आई जे किसके इक्वल होता था, टी जे आई के इक्वल होता था ना बेटा, फर्स्ट और सेकंड वाला भी, ये भी जो है ये भी था, तो ये कंडीशन भी दी हुई है। तो इस कंडीशन से हम बोल सकते हैं कि डब्लू हमारा किसके इक्वल था, जो हमने शुरू में लेके चले थे ये रहेगा, और with it is also symmetric with respect to the prime and unprime variable. तो अगर मैं ये डैश पहले वाले पे लगा दूं, एफ पे लगा दूं, और इधर टी टी पे टी पे लगा दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और यही तो हमें प्रूव करना था बेटा, क्या करना था, यही हमें प्रूव करना था। तो यही क्या था हमारा रेसिप्रोकल थ्योरम था। अब इसका एक अल्टरनेट फॉर्म और है बेटा, जो कई बार एग्जाम में आया नहीं है, बट कई बच्चों को वो टफ लगता है, जो मैंने अभी पढ़ाया ना, ये टफ लगता है। तो वहाँ तो ये आप ये कर सकते हो, ये अल्टरनेट फॉर्म कर सकते हो। अभी कैसे है देखो, इसका मैं बता देता हूँ कहाँ से क्या करना है इसमें। बेटा जो सारा सेम जो मैंने कराया है देखो, थोड़ा साफ कर देता हूँ फिर आपको समझ में अच्छी तरह आ जाएगा। जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है बेटा, वहां तक ये, यहाँ तक जो मैंने आपको पढ़ाया है, जो मैंने यहाँ पे टी आई जे का वैल्यू पुट किया था, यहाँ पे इस टी आई जे का वैल्यू पुट नहीं करना, यहाँ तक आपको एग्जाम में सेम लिखना है, सेम सारा टॉपिक करना है यहाँ तक। उसके बाद आगे चेंज आएगा, इसमें क्या चेंज है वो अभी आगे पढ़ते हैं, ठीक है बेटा। वहां तक सेम करना है, जो हमने यहाँ तक किया है इसको सेम करना है, यहाँ तक सारी चीज सेम करना है। अब क्या करना है, इस यू आई डैश को, जो यू आई जे डैश है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा, ये लिख सकता हूँ half U I J plus U I J dash, ऐसे लिख सकता हूँ, क्योंकि लिखेंगे तो हाफ अंदर two U I J dash cancel होके तो यही आ रहा है ना हमारा, इस प्रकार से लिख सकते हैं, तो मैंने इस प्रकार से लिख दिया है। फिर इसमें क्या कर दिया, यू आई जे था, जे I dash add कर दिया और सब्ट्रैक्ट कर दिया यहाँ पे। हाँ बेटा, उससे पहले एक और बता देता हूँ, अगर आपको नोट्स चाहिए तो ये व्हाट्सएप कर सकते हो, ओनली हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल है, नोट्स पीडीएफ भी है, उसमें वीडियोज भी है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी हम आपको अवेलेबल कराएंगे, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटी को रेडी हो गए हैं, कुछ का बाकी हैं, जैसे होंगे हम आपको प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन भेज देंगे। और नोट्स का पीडीएफ तो कलरफुल देख रहे हो, ये नोट्स सब आपको सेम टाइप का मिलेगा और हैंड रिटन भी हम देते हैं, दोनों आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब इसमें ये ऐड कर देते हैं बेटा, यहाँ पे ऐड कर दिया बेटा और सब्ट्रैक्ट कर दिया, कोई तो फर्क नहीं पड़ने वाला। अब आपको अगर आपने अच्छी तरह Mechanics of Solid मैथ पढ़ा है तो आपको पता चल गया होगा मैंने क्यों किया, क्योंकि यू आई जे और जे आई ये दोनों टर्म ध्यानपूर्वक सुना, ये दोनों टर्म एक साथ लिख दो और बची हुई ये टर्म और ये टर्म एक साथ लिख दो। अरे थोड़ी देर पहले तो बताया था ई आई जे किसके लिए होता है, half U I J plus U J I dash, या डैश में है तो यहाँ ई आई जे, वहाँ मैंने क्या बताया था ई आई जे बताया था आपको, यहाँ डैश है क्योंकि यहाँ डैश में है तो डैश ले लो यार। इसकी जगह क्या लिख सकता हूँ, हाफ तो बाहर है ही, इसके भी इसके भी, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ ई आई जे डैश, और इसको क्या लिख सकता हूँ W I J dash. E I J सभी को पता है सिमेट्रिक है, और डब्ल्यू आई क्या है स्क्यू सिमेट्रिक है, या बोल सकते हैं एंटी सिमेट्रिक है। क्यों? क्योंकि इसमें नेगेटिव का साइन है, इसमें पॉजिटिव है, इसलिए ये सिमेट्रिक है, इसलिए ये स्क्यू सिमेट्रिक है, ठीक है बेटा। दोनों वैल्यू यहाँ पुट कर दी, इसकी जगह E I J dash put कर सकता हूँ, इसलिए W I J dash put कर सकता हूँ। बाकी रामायण यहाँ लिखी है। जब हमारा ये ये और जो टी आई क्या होगा हमारा, आल्फा कोई सिमेट्रिक है, टी आई जे तो पहले से पता है हमारा क्या है सिमेट्रिक है, तो हम लिख सकते हैं कि जो टी आई जे जब इसके साथ डब्ल्यू आई डैश के साथ मल्टीप्लाई होगा, जो सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक किसके इक्वल होता है बेटा, जीरो के इक्वल होता है, सभी को पता है किसके इक्वल होता है, जीरो के। तो हमारा जो ये ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसके साथ जब हम T I J E I J dash plus T I J W I J dash ऐसे लिखेंगे गामा, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, तो इसलिए मैंने लिखा नहीं, ये किसके इक्वल हो जाएगा जीरो, तो हमारा क्या बचेगा W one T I J E I J dash D gamma. बताओ यहाँ तक समझ में आया?
ठीक है, तो सिमिलरली जब हमने डब्ल्यू वन आ गया, अभी डब्ल्यू टू लिखेंगे तो क्या आएगा, W two is equal to T I J dash E I J D gamma, और ये दोनों आपको देख रहे होंगे दोनों क्या है, इक्वल है। तो यही हमारा क्या था, रेसिप्रोकल थ्योरम था। हाँ बेटा नोट्स में ना इसके कुछ स्पेशल केसेज और पढ़ लेना आप, मैं ऐड कर दूंगा यहाँ पे some special cases of reciprocal theorem, वो पढ़ लेना थोड़ा, क्योंकि उसमें से आपका थ्री मार्क्स का क्वेश्चन ऐड हो सकता है, जो कि हमारा रहेगा alpha one two is equal to alpha two one के इक्वल होता है। वो डेफिनेशन बनेगी, उसमें मैं पूरा ऐड कर दूंगा नोट्स में, जब आप नोट्स बाय करोगे तो उसमें ये टॉपिक और इसमें ऐड कर लेना। अगर सिक्सटीन मार्क्स में पूछता है तो आपको स्पेशल केसेज और ऐड कर देना है इसमें, ठीक है। जब नोट्स बाय करोगे वहाँ पे मैं ये टॉपिक ऐड कर दूंगा नोट्सों में, तो उसमें आप जाके देख सकते हो, ये और ऐड कर दूंगा, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। और बाकी यही था हमारा आज का टॉपिक बेटा, जो कि दो तरीके से मैंने इसको आपको करना सिखा दिया है। नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे बेटा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लेक्चर नंबर थर्टी वन रहेगा। क्या रहेगा, application of minimum energy principle. बेटा इसकी तीन एप्लीकेशन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीनों एप्लीकेशन एक एक लेक्चर में एक एक एप्लीकेशन को पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। और हाँ, चैनल अच्छा लग रहा हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहना। Thank you.